दोस्तों अगर आपका एक गेमिंग चैनल है लेकिन आपकी शॉर्ट वीडियो वारल नहीं होती हैं और सीखना चाते हैं कि हाउट वारल शॉर्ट वीडियो आन यूट्यूब वो भी स्पेशली गेमिंग वीडियो के लिए तो आज की इस वीडियो में आपको यही मैथड बत सकते हैं और आपकी शॉर्ट वीडियो वारल भी गरंटी के साथ कहता हूँ के होनी चाहिए यहां पर देखिएंगा कि इनके चैनल के उपर 232, 400, 5.9 के 2.8 के कुछ वीडियो पर तो इनकी वीडियो आए हैं 5K, 2K, 1K, 3K लेकिन अभी के टाइम पर यह जो शॉर्ट वीडि अपने चैनल का अबाउट सेक्शन भी ठीक किया है लेकिन फिर भी शॉर्ट वीडियो पर व्यूज नहीं आ रहे हैं तो प्रॉब्लम एक्चुल में क्या है यहां पर आपके सामने इनकी एक लेटेस्ट यहां पर यह एक शॉर्ट वीडियो है जो इन्होंने अभी लेके बाद इस चैनल के लिए यह वीडियो क्रियेट कर रहा हूं यहां पर देखे कि इन्होंने यह कीवर्ट वी लगाए और नीचे हैश्टेक्स भी लगाए हैं लेकिन फिर भी इनकी शॉर्ट वीडियो वारल क्यों नहीं हो रही इनकी डिस्क्रिप्शन में सबसे पहले कीवर्ड लगाए हैं ऐसे ही आपने भी कीवर्ड यूज़ करने यह उपर वाले अगर आप कीवर्ड यूज़ को यूटूब के सिस्टम को शॉर्ट वीडियो की केटेगरी और शॉर्ट वीडियो को शॉर्ट समझने में बहुत प्राबलम होती है जिसकी वज़ा से शॉर् वाइरल होना स्टार्ट हुई है उन्होंने उसको छोड़ दिया और उसके बाद यहाँ पर देखें कि different categories की gaming की जब आप videos एक ही चैनल के उपर upload करेंगे audience distract होती है और YouTube का system initial मतलब starting में short video upload करने के साथ ही जो आपकी short video को आपके short video ज़रूर वारल होंगी अब यहाँ पर आपको एक third mistake बताता हूँ जो सबसे ज़्यदा important है gaming channels के लिए यहाँ पर मैं आपके सामने इसी channel की यह video latest यहाँ पर open करता हूँ open करने के बाद इसको stop करता हूँ नीचे देखें के इन्होंने gaming shots के लिए जो title यूज किया है उसमें सिर्फ word लिखा है gaming अब यहाँ पर मैं आपको tube buddy की एक application है यह tube buddy की application है इस application पर लेकर जाओं यहाँ पर menu वाले option के उपर आपने tick करना है और उपर आपको option मिलेगा tag explorer का इसके उपर click करके यहाँ पर मैं सिर्फ type करता हूँ gaming गेमिंग जैसे ही type करता हूँ तो देखिएगा कि इसकी search ranking क्या आती है क्या YouTube का system इसको boost करेगा यह नहीं यहाँ पर देखें कि इसका search volume तो बहुत ज़्यादा है लेकिन इसका competition भी बहुत हाई है अगर आपका एक new channel है तो new channel पर आप वो keywords यूज करें जिसका search volume ज़्यादा हो और competition बहुत लो हो यहाँ पर for example मैं search करता हूँ gaming shorts अगर लिखना चाहें तो यहाँ पर देखते हैं कि इसकी search ranking YouTube का system क्या बताता है यहाँ पर देखें कि इसका search volume बहुत कम है और competition बहुत ज़्यादा है तो इस तरह के keywords को अगर आप अपनी short video के title में use करेंगे तो आपकी short videos viral नहीं होंगी दोस्तों फिर short video viral tips and tricks 2024 का इनको कौन सा keyword अपनी short video के title में use करना चाहें यहाँ पर देखें कि three dots के उपर click करके मैं gaming shorts video का एक title अगर यहाँ पर search करता हूँ तो यह देखेंगा कि इसका search volume बहुत ज़्यादा 100% है competition इसका 50% है और overall rating इसकी निकल कर आई है 100% अगर यह इस title को के gaming shorts video को अपनी short video के title में use करते तो इनकी short video यहाँ पर viral होना start हो जाती YouTube search में जाती अब यहाँ पर आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ कि देखें कि इन्होंने अपनी short video के title में जो hashtag use किया है आपने सबसे पहले कोई भी category आपकी gaming है, technical है, vlogging है, cooking है, कुछ भी upload करते हैं जो आपने hashtag use करना है, सबसे पहले आपने shorts का hashtag use करना है क्योंकि YouTube के system पर आप short video upload करने लगे जब तक आप अपनी short video के title में है, shorts को सबसे पहले use नहीं करेंगे तो आपको उसके tags के उपर भी work करना पड़ेगा यहाँ पर यह एक application है, आपके सामने you tools की इसको आप play store से easily download कर सकते हैं यहाँ पर आप देखेंगे के एक option मिलेगा आपको tag extractor का इसके उपर click करके यहाँ पर मैं वो link paste करता हूँ और go करता हूँ तो यहाँ पर यह मुझे उसी वीडियो के tags निकाल कर देदेगा यहाँ पर देखें कि मैं कहता हूँ कि जब तक आप अपनी short video के title tag description में YouTube Shorts के keywords और YouTube Shorts के hashtags यूज नहीं करेंगे जैसे इन्होंने यहाँ पर देखें कि अपनी short video के tag वाले box में YouTube Shorts से related tags नहीं लगाएंगे आपकी चैनल की चाहे कोई भी category हो gaming हो, vlogging हो, technical हो तो आपकी short videos वाइरल नहीं होंगी कुछ views तो आएंगे लेकिन आपकी short videos stop हो जाएंगी अगर अपनी short video को वाइरल करना चाहते हैं इस method को apply करें ताकि आपकी short video भी वाइरल हो सकें Thank you